हेलो एडिवन वेल्कम पू माई चैनल मैं महेश राई स्वागत करता हूँ आपका अपने चैनल में तो यह जो कोशन पेपर है यह 2015 का कोशन पेपर है और जून का है ठीक है और यह तीसरा थट कोशन पेपर है इसके पांचवी वीडियो क्लास है ठीक है कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम 24 का कोशन पेपर करेंगे तो चलिए यह रेखें सही करमें विवस्तित करें तो यह पूरा लिखा हुआ है आप देख सकते हैं यह हमने कोशन कर लिया था इसलिए मैं ड्रेक्ट इसका आंसर बता देता हूं तो इसका भी होगा ठीक है यह सही करेंगे शलिये आगे जलते हैं कि सूची 1 को सूची 2 के साथ सुम्लित करें फिक हैं या को सुम्लित करना है मैं दिखा देता हूं कुटवी आपको ने देखिए कुटवी आपको दिया गया है देखिए और बताएं देखें इसका जो सही आंसर है वो है ए ठीक है एका तीन हो जाएगा मुहमद दबीर खां सितार वादक है अमजद अली खां क्या है तो ये सरोद वादक है और विलायत खां क्या है तो विलायत खां सोरी ये थोड़ा मैंने मिश्चेक कर दी दूर सेकेंड ही है इसका लेकिन अब मुहमद दबीर खां क्या है बीन वादक है अमजद अली खां क्या है तो सरोद वादक है विलायत खां क्या है तो सितार वादक है और सुल्तान खां क्या देख लीजे अच्छे से यहां पिलिगा मोंब्मद दवीर खान बीन वादक से अमजद अली खान सरोद वादक से विलायत खान सितारवादन से हैं अशुल्टान खान सारंगी वादन से समंदित अभीकतर दिया गया है एक कारण दिया गया है आपको बताना है ये देखिए, दोनों ही मैंने आपको दिखा दिया है अभी खतर ए है उस्ताद वहीद खाँ एक सुर्बहार वादक थे कारण आ रहे का क्योंकि उन्होंने वाद सयंत्र का अविश्कार किया कुट दे रखा है आपको ए आर दोनों ही सही है, ए आर दोनों गलत है ए सही है लेकिन आर गलत है और ए सही है लेकिन आर गलत है सही आंसर इसका C, A, R दोनों ही गलत है ठीक है विया आंसर इसका सही होगा इसका सी आंसर होगा कथन तो इसका सही है उस्तार वहीद कहां एक सुर्भारवादक है और परन्तु कारण इसका गलत है कोश्चन नमबर 63 है निमलिखित को सुमलित करें भैडवी, जिनजोटी खमाज पूरिया इसका जो सही आंसर है वो है कुट भी है इसमें देख लीजे विलावल है मारवा है और इस तरह से कुट भी आपको दे रखे है सही आंसर है इसका बी देखेंगे जो विलास खानी तोड़ी बहर भी ठाट से है जिनजोटी खमाज थाट से है अलईया विलावल थाट से है पूरिया राग मारवा थाट से संबन्दित है इससे सुमलित करना है आपको देखें चले से सुमलित करते हैं इसका सही आंसर होगा सी ठीक है कैसे देखें एक का दो हो जाएगा ततवाद में रवाब आ गया आपका बी का तीन हो जाएगा तो सुसीर का जालियो नेट तेलोरियो नेट ठीक है उसके बाद सी का आपका चार हो जाएगा घटम हो जाएगा अब नद्धिवाद से हो जाएगा इसका मंदीरा हो जाएगा गणवाद से ठीक है देखिए यह लिखा हुआ है रवाब ततवादे से टेलोरियों नेक्ट सुसीरवादे से घटम अवनध्यवादे से मंदिरा घनवादे से सम्मंदित है यह देखिए कोशन नमबर 65 सुर सिंगार उपकरन किस ने आरम किया जफर खान मुहमद खान इमदाद खान या वजीर खान इसका जो सही आंसर होगा होगा ए जफर खान में सुरूब सिंगार आरम किया था ठीक है जफर खान तीक है सुर सिंगार वादे जफर खान ने आरम किया था इसके अविशकार के सम्मंद में बहुन मत पाए जाते हैं एक मत यहा है लखनों के नवाव वाजिद अली शाह के गुरू प्यारे खां ने इस वादे का अविशकार किया ठीक है जफर खास सव पतं हम लाखनों दर्बार में रबाब बचाते मलकी रबाब वादक रहें कोशन नमर 66 है मिमलिखित में से कौन सा सही सुनलित नहीं है एक तरब आपको ठाट है दोनों ठीक है दोनों ठाट है यह और एक दक्षणी ठाट है एक उत्री संगीत का ठाट है हिंदुस्तानी पद्धिती एक दक्षणी पद्धिती करनाटक पद्धिती वो सब्तेयों से आप दी आंसर इसका दे रखा है यह देखें भैरव को माल वगौल मेल कहते हैं यह थोड़ा सा अजीब सा लिखा हुआ है माया माल हना इसे माया मालग गौड कहते हैं से यह थोड़ा सा अजीब सा लिखा हुआ है करनाटक संगीत में हिंदुस्तानी के दस थाट के नाम को अलग नामों से जानते हैं कल्यान ठाट को कल्यानी विलावल को संग्राभन खामाज को हरी कामभोजी पूरवी को कामवर्धिनी और मारवा को गमन प्रिया काफी को खरर पिया और आसावरी को नट भहरवी भहरवी को हनुमन तोड़ी तोड़ी को सुभ्पंत्र वटाल्यू के नाम से जाना जाता है। तो देखिए, इसका जो है ना, यह मढ देखिए आप, काफी को खरर्धी आ है कहाजाता है, ठीक है, तोड़ी को कहा जाता है, तोड़ी कोàiलई जाता है, भ Ben tutaj खायू, ठीक है, काम वजनी किसको कहते है पूरी वी को कहते है याद रही है इसका जो सही आंसर है वो है बी पूछ रहे कौन सा सही नहीं है कोशन नवर 67 निमलकीत में से कौन सा सही सुमलित है साजिद परवेज इमदाद खानी इमलकी इसमें कौन सा सही सुमलित है आपको बताना है ठीक है मनिलाल नाग मेहर से अब्दुल करीम खां पटियाला से महमू खां आगरा से देखे इसका सही आंसरों का बी मनिलाल नाग मेहरा घराने से मेहर घराने संब्दित हैं मेहर घराने की नीव अलावदीन खाने रखी थी इस घराने के अन्यक कलाकार पंडित रही शंकर निखिल बनेर जी अन्यपूना देवी अली अकवर खां इंद्र नील और भट्टा चार इस्री पन्नालाल घोश शर्ण रानी माथूर और राबीन घोश इत्यादी लोग हैं रॉबिन घोश ठीक है कोशन नमर्श शिक्ष्टी एट है आरडी बर्मन ने किन से सरोध भजाना सीखा था आरडी बर्मन ने यह तो बहुत ज़्यादा विख्यात है उस्ताद अलाउद्दीन खान ठीक है पंडित राधी का मुहन मुईत्रा ठीक है उस्ताद अली अकबर खान और उस्ताद अमजद अली खान इसका सही आंसर होगा सी ठीक है आरडी बर्मन ने अली अकबर खान ठीक है अली अकबर खान से सरोध वजाना सीखा था अली अकबर का जन्म 14 अपरेल 1922 को शिवपूर बंगाल में हुआ यह महान सरोध वादर उस्ताद अलाउद्दीन खान के एक मात पुत्र है इनको कई सम्मान मिलें जिनमें से 1974 में रविंद्र भारतिय विश्योईद्याले से डॉक्टर ओफ लिक्ट्रेचर की मानद उपादी तथा भार सरकावदारा पदम भुशन पदम विभुशन सम्मान से अलंकृत किया गया इनकी मित्यू 18 जून 2009 को कैलिफोर्निया में हुआ था ठीए कोशन नमबर 69 है एप स्लो यूट म्यूजिक का सही तातपर निम्लिखित में से कौन सा है ए वह संगीत जो सुनने और समझने में आसान होता है बी पार्ष संगीत जिसका भातावन बनाने के लिए उप्योग किया जाता है सी लोगप्रिय नित्य संगीत डी वह संगीत जो सोदाहरन नहीं होता या चित्रित नहीं करता इसका सही आंसर होगा डी ठीक है संगीत जो सोदाहरन नहीं होता या चित्रित नहीं होता ठीक है यह इसका आंसर होगा डी ठीक है कोशन नंबर सेवेंटी है पखावज के बाई हाथ की और कौन सा तत्व सम्मंद रखता है लोहे के बुरादे का लेग चार कोल का लेग आटे का लेग या उप्रोक्त में से कोई नहीं पुछा गया कि पखावज जो होता है न उसकी बाई हाथ की और ठीक है बाई हाथ की और कौन सा कौन सी चीज होती है इन चारों में से सही आंसर इसका C आटे का लेग होता है ठीक है बाई हाथ की तरफ पखावज के बाई हाथ की और आटे का लेप लगाय जाता है या अवनद्य वाद्यों की श्रिणी में आता है इसके दोनों मुख पर चम्रे से मड़े होते हैं इसका प्रियोग दुर्पद गायन के साथ किया जाता है कोशन नमबर 71 है रूपक ताल को एक सही 3 बटे 4 लेकारी बनाने के लिए कितनी मात्रा ज़रूरी है पाँच तीन चार पॉइंट फाइव यह चार यह चार दिसामल पाँच ऐसे यह बोल सकते हैं सही आंसर इसका डी चार ठीक है रूपक ताल को एक सही 3 बटे 4 लेकारी बनाने के लिए 4 मात्रा की जरूरत पड़ती है रूपक में कितनी होती है मात्रा? साथ होती है इसमें 3 विवाव होते हैं इसमें खाली नहीं होता है कभी कभी कुशन आयसा था पूछ दिया जाता है कि रूपक में खाली कौनसी मात्रा पड़ती है अंतर मार्ग होना चीए थोड़ा बहुत न इन सम्में थोड़ा सा मिस्टेक होता है यह बुक्स वाली जो चीज होती है ना बुक्स के कोश्यन पेपर में थोड़ा सा चीज़ें को ना मात्राओं में गलती होती है लेकिन आप तो पढ़ रहे हैं तो फिर आपको आप भी बता चल जाएगा कि यह चीज यह है सही आंसर है इसका बागी मैं आपको बता ही दूँ आ काल असंगत है, सन्यास मंद्र अंतरमाग राग में प्रियोग किया जाता है, जबकि काल का प्रियोग काल की मात्रा को गिनना है, यह इसका होगा काल, काल असंगत है, ठीक है? देखे, कोशन नमर 73 है, यह राग ललित में सड़स को मध्यम की तरह लिया जाता है, तो कौन सा राग प्राप्त होगा? मुल्कानी, बिहाग, तोड़ी, विलावर, अब यह जो दिया गया है न, यह, बी ओप्शन, यह बिहाग नहीं है, यह बिहाग है, ठीक है? छोटी एके मात्रा इसरे चड़ेगी, यह इन्हीं प्राप्लम की मैं अभी बात कर रहा है, कि कुछ प्राप्लम्स इस मात्राओं की होती है, हर एक्जाम में होता है इसा, इसका सही आंसर है, यह एडिटिंग में प्राप्लम होती है इस चीज़ों की, जब कुछन पेपर बनाया जाता है या बुक जब एडिट किया जाता है तो तब यह सब प्राप्लम हो जाती है, तो अब इसका सी आंसर है, राग ललित तोड़ी होगा इसका, ठीक है? याद अगना? राग ललित में सड़ज को अगर हम मद्धियम की तरह लेने पर राग तोड़ी के स्वर-प्राप्त होगे, ठीक है? तोड़ी जो राग है उसके बारे में पूरा परीचय में दे रहा है। ललित का जो संप्रक्तिक राग है वो क्या है रंजनी है यह याद रखना कभी-कभी पूछ दिया जाता है देखे क्या है कोशन नंबर 74 निमलिखित में से कौन सा एक रागो का सम्हू समय के क्रमा अनुसार लिखा गया है क्रम के अनुसार लिखा गया है यह पूछा गया है भैरव विलावर विर्दावनी सारन भीमपलासी फिर है भी काफी खमास थोड़ी मालकुष इससी है बिहाग यमन बागेश्री दरवारी कानगा विड़ी है बढ़ियार जौनपुरी रागेश्वरी उलतानी कि इसकी कर्म को कैसे आप पहचा नहींगे इसका सही आंसर होगा यह ठीक है भेरव भीमपलासी व्रिंदावनी सारन और भेरव विलावल व्रिंदावनी सारन और भीमपलासी इस तरीके से होगा यह सही कर्म है सही कर्म को पहचाने देखे जो A है मार्ग जाती प्रस्तार अंग ग्रह कला क्रिया ले यती काल B है काल मार्ग क्रिया अंग ग्रह जाती कला ले यती प्रस्तार C है क्रिया प्रस्तार ले अंग जाती यती मार्ग कला ग्रह और चौता है प्रस्तार यती ले कला ग्रह अंग जाती क्रिया मार कला इसका जो सही आंसर होगा वह होगा भी ठीक है यह आंसर होगा इसका पहले काल से स्टार्ट होता है पहले काल, फिर मार, फिर क्रिया, फिर अंग, फिर ग्रह, फिर जाती, फिर कला, फिर लह, फिर यति, फिर प्रस्ता, प्रस्ता सबसे लास्ट मा आता है, काल सबसे पहले आता है, दिखे क्या है, पूरा एक्स्प्रेन करके बतानू, काल के दस प्राण होते हैं, उसका सही कर्म एक पहला जो है काल, दूसरा मार्क, तीसरा क्रिया, चोथा अंग, पांसवा ग्रह, छटा जाती, साथमा कला, आठमा ले, नौवा यती, दसमा प्रस्तार, ये सही कर्म है, भरत्मुनी के अनुसार संगीत में काल नापने के साधन को ताल कहते हैं, क्या बोला गया है आपे, फ काल को जो नापने का साधन है, उसे ताल कहते हैं, तथा संगीत रतना करके अनुसार ताल वहाँ है, जिसमें नित्यवादे तथा गीत प्रतिष्चित रहते हैं, नित्य और वादे और तीनों मतलब की रहते हैं, गायन वादे ने तीनों रहते हैं, उसे प्रतिष्चित रह अच्छा बताए है, ठीब, संगीत में जो काल नापने के साधन को ताल कहते हैं, तो ये था आज के हमारे कुछ प्रश्ण है, ये जो कोशन पेपर है, ये पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है यह 2015 का कोशन पेपर है जून का है ठीए जून का है और यह ठट कोशन पेपर था इसकी पांच वीडियो प्लास थी 15 15 करके कोशन हो चुकी है तो आप सब जरूर करना है शेयर जरूर करना है चैनल को और टेलीग्राम से आपको जूड़ना तो जूड़ सकते हैं दिस्क्रिप्टिशन में ने उसका दे रखा है तो थांक वरीवन मुझे अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे like कीजे बेल ऐकन को press कीजे को भी problem होता है तो comment करके आप पूर सकते हैं बागे telegram का link मैंने description में दे रखा है telegram का जो नाम है वो all music exam ठीक है telegram का जो नाम है वो all music exam के नाम से telegram है अगर जुड़ना है तो आप जुड़ सकते हैं जितनी भी notification आती है जितनी भी jobs आती है नहीं नहीं चाहिए वह गौवर्मेंट हो प्राइवेट हो कोई और चीज की वेकनसी आती है तो सारी चीज में वहाँ पर प्राइवेट जो जो आती है उसके बारे में वहाँ पर डीटेल से सारी चीजे बताता रहता हूं बाकि जो भी अभी वेकेंसी आने वाली है आप तयारी अच्छी से करते हैं नेक की जियार एफ की वी और टीजीटी पीजीटी की तयारी इससे आपकी ऑटोमेटिक होगी तो आप रेगुलर तयारी करिए अगर आप थोड़ा-थोड़ा करके तयारी करेंगे तो तो आज के लिए थाइंग थाइंकियो अव्रिवन जाहिं जावार्वार्व